आज के मॉडर्न साइंस के हिसाब से करकुमिन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट तत्व है जो rcm के हल्दी में पाया जाता है। आज के इस वीडियो में आप पूरा देखिए, मैं आपको rcm haldi ke fayde के बारे में बताने वाला हूँ, rcm haldi कैसे तैयार होता है उसके बारे में बताने वाला हूँ। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है आपके टीम में शेयर करिए, इस वीडियो को लाइक करिए, लाइक एम एक हज़ार मुझे पता है आप लोग कर देंगे। साथियों, rcm haldi तैयार करने की प्रोसेस बाजार के मुकाबले ये बाहर के मुकाबले थोड़ा सा अलग होता है। इसमें काफ़ी सारी सावधानी बरती जाती है, काफ़ी सारे ऐसे एसेंशियल्स इंपॉर्टेंट चीज़ों के ध्यान रखा जाता है जिसकी वजह से इसका जो न्यूट्रिशन वैल्यू है वो ना घटे। मार्केट की हल्दी के तुलना से rcm haldi को तैयार करने की प्रोसेस कुछ अलग होता है। rcm haldi को पहले मार्केट से खरीदता है, जो कच्चा हल्दी होता है उसको खरीदता है। खरीदने के बाद उस हल्दी को पहले क्लीनिंग किया जाता है मशीन सिस्टम के द्वारा। उसके बाद वो हल्दी क्लीन होने के बाद उसको प्रॉपरली एक टेम्परेचर पे रखा जाता है जिसकी वजह से उसका न्यूट्रिशन वैल्यू ना घटे, लेकिन उसका जो काम है वो जो उसको बॉयल करना होता है वो बॉयल भी हो जाए। यहाँ पे बॉयल करने की जो प्रोसेस है, बॉयल करने की प्रोसेस में डायरेक्टली आग में उसको तपाया नहीं जाता है, इसके लिए भाप के पानी से उसको तपाया जाता है जिसकी वजह से वो हल्दी का न्यूट्रिशन वैल्यू भी कंप्लीट रहता है। और न्यूट्रिशन वैल्यू कंप्लीट होने के साथ साथ जो हल्दी के मेन इम्प्लीमेंटेशन है वो इम्प्लीमेंट भी सक्सेस होता है। देन वहाँ से हल्दी को निकाला जाता है, उसके बाद प्रॉपर मशीनिंग सिस्टम से उसको पिसाई किया जाता है जिसकी वजह से उसका न्यूट्रिशन वैल्यू भी प्रॉपर बरकरार रहता है, क्योंकि वो एक कूल चैम्बर में उसको पिसाई किया जाता है। क्योंकि जब गर्मी के चैम्बर में आप उसको पिसाई करेंगे उसका न्यूट्रिशन वैल्यू डैमेज होने की चांसेस है, लेकिन rcm haldi में उसको कूल चैम्बर में उसको पिसाई करने की वजह से उसका न्यूट्रिशन वैल्यू भी बरकरार रहता है। सिर्फ यही नहीं, rcm haldi को जितने बारीकी से उसको कम्प्लीटली पैकिंग किया जाता है, जिसको एक मशीनरी प्रोसेस के द्वारा किया जाता है, जिसमें हर चीज़ों को लेबोरेटरी में टेस्ट होता है कि ये हमारे बॉडी के लिए हार्मफुल ना हो। तो इस तरह से rcm haldi को तैयार किया जाता है। rcm haldi में करकुमिन एंड एंटीऑक्सीडेंट ज़्यादा मात्रा में पाने की वजह से इसमें ऐसे लाभकारी गुण है जो आपके आंखें खुल देगा, आपको rcm haldi यूज़ करने के लिए और प्रेरित करेगा। सबसे पहले इसके कुछ बेनिफिट्स हम लोग डिस्कस करते हैं। अगर आप rcm haldi यूज़ करते हैं तो आपके रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता होता क्या है? ये हमारे बॉडी में किसी भी रोग को आक्रमण होने से पहले हमारे बॉडी के अंदर एक ऐसा आर्मी है जो उस रोग को हमारे बॉडी में होने नहीं देता है, उसको रोकता है। तो हमारे बॉडी के जो रोग है उसको रोकथाम में rcm haldi एक बहुत बड़ी मददगार साबित है। rcm haldi हमारे लीवर को डिटॉक्सीफाई करने में बहुत बड़ी मदद करता है। आज के दिन में लीवर का प्रॉब्लम कितने लोगों का है मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। आज अगर हमारे पास लीवर अच्छा नहीं रहेगा, हमारे कितने सारे उसकी वजह से रोग हो सकता है वो भी मुझे बताने की ज़रूरत नहीं, मतलब भर भर के रोग हो सकता है। तो rcm haldi आपके लीवर को डिटॉक्सीफाई करने में मदद करता है और डिटॉक्सीफाई होने की वजह से आपके लीवर की जो आयु है वो बढ़ जाता है। इसकी वजह से हमारी आयु भी बढ़ने शुरू हो जाता है। rcm haldi आपके स्किन को इम्प्रूवमेंट करने में मदद करता है। हम लोग सभी को पता है बहुत सारे महिलाएं अपने स्किन के ऊपर हल्दी को लगाता है जिसकी वजह से उनके जो स्किन है और थोड़ा सा गोरा देखने की चांसेस हो जाता है और भी हेल्दी होने शुरू हो जाता है उनके स्किन। इसका मतलब हम समझ सकते हैं कि rcm haldi कितने बड़े एक योगदान है। अगर आप rcm haldi को एक गिलास दूध या पानी में मिक्स करके पियेंगे, आपके बहुत सारे वायरल बीमारी को दूर कर सकता है, जैसे कि आपके खांसी, बुखार, सिर दर्द, आपके थकानपन, बहुत सारी चीज़ों में rcm haldi आपको मदद करता है। rcm haldi आप अगर लेंगे तो आपके इम्यूनिटी को बूस्ट करने में मदद करता है। rcm haldi एक बहुत बड़ी एंटी कैंसर प्रोडक्ट है। जिन लोगों को कैंसर है वो भी हल्दी को यूज़ करता है, जिसके वजह से उनके बॉडी में कैंसर की जो प्रतिरोधक क्षमता है वो काफ़ी गुना बढ़ जाता है। rcm haldi की वजह से आपके चोट या आपके सूजन में बहुत बड़ी मदद करता है। हम सभी को पता है पुराने दिनों में हम लोगों के अगर कहीं पे भी थोड़ा सा कट लग जाता था तो हमारे माँ, हमारे बहन जो भी होता है वहाँ पे हल्दी लगा के पूरी तरीके से उसको पैक कर देता था, जिसकी वजह से वो बहुत सारे बेनिफिट्स हमारे बॉडी में दिखाता था। तो ये था rcm haldi के बेनिफिट्स। हम लोग फ्यूचर में और वीडियो प्लानिंग करेंगे rcm haldi और मार्केट हल्दी के अंदर क्या डिफरेंस है, rcm haldi में ऐसे क्या खास बात है, rcm haldi के डेमोज, rcm haldi किस तरह से और भी बनाया जाता है, शायद हो सके हम लोग फैक्ट्रीज में जाके आपको वो चीज़ दिखाए। rcm haldi के बारे में कुछ भी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए, नीचे एक लिंक दे रहा हूँ, उस लिंक को क्लिक करके आप जाके पढ़ सकते हैं। rcm haldi के बारे में और भी अधिक जानना है, Jay RCm App को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको इस चैनल को अच्छा लगता है, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आज के इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं और एक नए वीडियो में। Thank you. Jay RCm.